Hello dear students, welcome to the Allen digital platform. Today we are going to discuss about the body fluid and circulation. Body fluid and circulation के अंदर अपन ब्लड पढ़ते हैं और ब्लड के अंदर अपन जानते हैं दो कंपोनेंट हैं, प्लाज्मा और हमारा जो कॉर्पसल्स। कॉर्पसल्स के अंदर जो RBC है उससे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो उनको अपन शॉर्ट में जल्दी जल्दी पढ़ेंगे। RBC जो है हमारी, RBC को जितने भी अपन ब्लड की और कॉर्पसल्स हैं, डब्ल्यूबीसी है, प्लेटलेट्स है, उनसे अगर कंपेयर किया जाए तो नंबर में सबसे ज्यादा होती है और ज्यादा नंबर होने की वजह से इसको कहा जाता है most abundant cells of blood. Number की बात बात करें अपन शेप का, तो इसकी जो शेप है वो कैसी है, बाइकॉनकेव, मतलब बीच में से पिचकी होती है, किनारों से फुली होती है। जब कभी भी इसकी शेप में चेंज आता है उसको अपन कहते हैं पोइकिलोसाइटोसिस। बात करें इसकी स्टोमेटिन की, इसकी जो फ्लेक्सिबल साइटोस्केलेटन होता है उसको अपन स्टोमेटिन कह देते हैं। फ्लेक्सिबिलिटी होने की वजह से ही ये अपने से छोटे साइज के जो कैपिलरी पोर होते हैं वहां से पेनिट्रेट कर जाती है। बात करें इनके नंबर्स का, नंबर जो रहता है ह्यूमन मेल के अंदर रहता है 5 टू 5.5 मिलियंस पर एमएम क्यूब, फीमेल के अंदर रहता है थोड़ा कम 4.5 टू 5 मिलियन एमएम क्यूब, जबकि इन्फेंट के अंदर रहता है कितना 6.8 मिलियंस पर एमएम क्यूब। नंबर के बाद जिक्र करूं सेल ऑर्गेनेल्स का, तो RBC का मेन मोटो होता है ज्यादा से ज्यादा मॉलिक्यूल ऑफ हीमोग्लोबिन स्टोर करना। तो ज्यादा से ज्यादा मॉलिक्यूल स्टोर करने के लिए क्या करता है, अपने सारे के सारे जो सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं उनको निकाल देता है। मतलब आर इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगा तो जाहिर सी बात है इसके अंदर रेस्पिरेशन कौन सा होगा, एनारोबिक रेस्पिरेशन होगा अपनी मैच्योर RBC के अंदर। बात करें इसकी साइज की, साइज जो रहता है वो रहता है 7.5 माइक्रोमीटर डायमीटर में रहता है। जब कभी भी साइज में चेंज आता है उसको अपन कहते हैं अनाइसोसाइटोसिस। साइज के बाद बात करें इसके अंदर एंजाइम की, तो इसके अंदर का, अपनी कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी करने के लिए, हेल्प करने के लिए एक एंजाइम होता है zinc containing carbonic anhydrase, fastest enzyme present होता है which helps in the transportation of CO2। Enzymes के बाद जिक्र करें अपन फॉर्मेशन का, RBC का जो फॉर्मेशन होता है उस मैकेनिज्म को कहते हैं एरिथ्रोपोइसिस। एरिथ्रोपोइसिस दो फेजेस के अंदर होता है, एम्ब्रियोनिक फेजेस के अंदर और एडल्ट के अंदर। एम्ब्रियो के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल RBC बनाता है योक सैक, कब तक, जब तक प्लेसेंटा का फॉर्मेशन नहीं होता। उसके बाद बनाता है प्लेसेंटा, और प्लेसेंटा कब तक RBC बनाता है, जब तक फीटस के अंदर ऑर्गन्स का, ऑर्गन सिस्टम का फॉर्मेशन नहीं हो जाता। लीवर स्प्लीन बनने के बाद में प्लेसेंटा RBC नहीं बनाता। उसके बाद एडल्ट में बनाता है कौन, red bone marrow. Red bone marrow जो होता है बोन्स के अंदर, वहां पर एडल्ट के अंदर RBC का फॉर्मेशन होता है। अपना हीमोग्लोबिन का वन, वन जो मॉलिक्यूल होता है वो 4 ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से से बाइंड कर सकता है। 100 ml ब्लड के अंदर 12 से 16 ग्राम हीमोग्लोबिन होता है। 1 gram haemoglobin can carry 1.34 ml of oxygen. Then high, then जाहिर सी बात है कि जो 100 ml जो ब्लड है, 100 ml ब्लड है, वो लगभग लगभग 20 ml ऑक्सीजन कैरी कर पाएगा। बात करें अपन हीमोग्लोबिन की, तो हीमोग्लोबिन दो कंपोनेंट से मिलकर बनता है, एक है हमारा हीम और दूसरा ग्लोबिन। हीम जो होता है उसके अंदर four iron centred porphyrin ring होती है, जबकि ग्लोबिन होता है उसके अंदर एडल्ट जो है उसके अंदर अल्फा टू और बीटा टू चेन होती है, जबकि अल्फा टू डेल्टा टू चेन भी इसके अंदर मिल सकती है। उसके साथ साथ जो फीटस होता है वहां पर बीटा या डेल्टा की वजह से गामा चेन होती है, गामा चेन की वजह से जो फीटल हीमोग्लोबिन होता है उसकी ऑक्सीजन बाइंडिंग एफिनिटी ज्यादा होती है। इसके बाद बात करें इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को डोनेंस मेम्ब्रेन भी कहते हैं। डोनेंस मेम्ब्रेन क्या चीज है? सेलेक्टिवली परमेबल होती है, जो सोडियम पोटेशियम के लिए तो इम्परमेबल होती है, जबकि क्लोराइड और बाइकार्बोनेट की परमेबल होती है। डोनेंस ने कहा था कि ये मेरा फिनोमिना है, डोनेंस फिनोमिना इसको कहा जाता है। तो सेलेक्टिवली परमेबल जो मेम्ब्रेन है उसको डोनेंस मेम्ब्रेन भी कह देते हैं। बात करें लाइफ की, जो RBC की लाइफ होती है ब्लड के अंदर होती है एक सौ बीस दिन के लिए, और एक सौ बीस दिन के बाद ये खत्म हो जाती है, जहां पर अपना ग्रेवयार्ड ऑफ RBC जिसे अपन कहते हैं स्प्लीन, स्प्लीन के अंदर इसको क्या किया जाता है, डाइजेस्ट किया जाता है। जितने नंबर में spleen per day RBC digest करता है उतने नंबर में ही अपना जो स्प्लीन है वो ब्लड में RBC पोर कर देता है। मतलब, अ, स्प्लीन RBC का ब्लड बैंक भी कहलाता है, क्योंकि वो स्टोर करता है RBC को। तो जितने नंबर में ग्रेवयार्ड खत्म करेगा उतने नंबर में ही क्या कर देगा, ये उसके अंदर RBC के अंदर पोर कर देगा। लाइफ की बात अपन जिक्र करें, इसको अगर RBC को अगर अपन उसके कम कॉन्सेंट्रेशन वाले सॉल्यूशन के अंदर, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन के अंदर रख दें तो एंडोस्मोसिस से क्या होता है, वाटर एंटर करता है, RBC बस्ट हो जाती है। जबकि अगर इसको ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड अपन सॉल्यूशन के अंदर रख दें, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में अगर रख दें तो एक्सोस्मोसिस से वाटर बाहर निकल जाता है, RBC सिकुड़ जाती है। अगर इसको आइसोटोनिक सॉल्यूशन में रखा जाए तो कोई चेंज नहीं आता। तो अपन समझ सकते हैं RBC से जितने भी रिलेटेड क्वेश्चंस थे अपन ने बहुत शॉर्ट में देखे। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। Thank you बच्चों।